बिहार में बहार है, नौकरी का बौछार है, लेकिन चाचा जी आपसे रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के, पेपर लीक नहीं होना चाहिए। ये हमारे नीतीश चाचा हैं, राजनीति में और विपक्ष वाले इन्हें पलटू चाचा के नाम से बुलाते हैं, मीडिया वाले इन्हें पलटू चाचा बोला जाता है, लेकिन मैं नहीं मानता हूं। ये अपना अपना विचार है, आप भी मानते हैं तो मानिए, क्योंकि यदि आप गहराई से सोचिएगा तो ये नहीं पलटते हैं, पलटता विपक्ष है। क्योंकि हमारे चचा और आपके भी चचा, नेहरू चाचा के बाद कोई फेमस हुए हैं तो हमारे पलटू चाचा, सॉरी नीतीश चाचा। पलटू चाचा हम नहीं मानते हैं, मीडिया वाला का कहना है, विपक्ष वाला कहना, इसलिए क्योंकि पलटती तो विपक्ष है। हमारे चाचा पहले भी सीएम थे, आज भी सीएम है और लगता है जब तक जीवित रहेंगे तब तक सीएम रहे। भगवान करे सीएम रहे, लेकिन युवाओं युवाओं को रोजगार दे, लेकिन पेपर लीक नहीं होना चाहिए। हालांकि चाचा ने आश्वासन दिया है कि एक कड़ा कानून बना रहे हैं पेपर लीक को रोकने के लिए। खैर कितना भी कड़ा कानून बन जाए, पाँच दस परसेंट सीट तो बिकेगा ही, क्योंकि जनता ही भ्रष्ट है तो अधिकारी और नेता तो भ्रष्ट होगा ही। जब तक सेटिंग करवाने नहीं जाइएगा कोई तो कैसे सेटिंग होगा, कोई करवाएगा, है कि नहीं? तो इसमें जनता का भी लोभ लालच, अपना गलती भी मानिए। खैर छोड़िए, पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए ये जो पांच साल है स्वर्ण युग है नौकरियों का, क्योंकि चुनावी रिजल्ट जो जा रहा है, जो युवा ने वोट का चोट किया है, इससे मोदी सरकार भी हड़बड़ा गई है। एसएससी जीडी में बीस हजार पद बढ़ गया, एएलपी में पद बढ़ रहा है और हर क्षेत्र में बम्पर बहाली आने की संभावना है। तो मन से पढ़ें और इस बार सिलेक्शन लें। बिहार में पांच लाख से अधिक बहाली होगी, वो भी विधानसभा चुनाव 2025 के पहले। अरे साल छह महीना के बाद है, देख लेंगे। कुछ युवा कमेंट कर रहे हैं कि sir Bihar SSC inter level exam date के पता नहीं है, सिविल कोर्ट ही सब अटकैले है, कैसे बहाली ले लेगा। तो आपने एग्जाम्पल देखा, भले कुछ धांधली हुई, ट्री वन ट्री टू आपने देखा, तीन से छह महीना में दो लाख बहाली जब ऑफलाइन एग्जाम में करवाया जा सकता है, तो हमारे मोदी जी को ये क्यों नहीं लगता कि ऑनलाइन भी तीन से छह महीना में कोई भी बहाली हो सकता है। तो इस बार तेज प्रक्रिया होगी, पूरा जोर शोर है, क्योंकि इस बार हमारे चाचा भी भाप लिए हैं कि जब मोदी जी को ये हालात किया जा सकता है, ऐसा हालात कर दिया, युवा लोग घुटने पे ला दिया, तो हम हमारा भी यही हालात होगा। और जैसा कि तेजस्वी भी दस लाख नौकरी का वादा किए थे, तो ये चाचा सोचे कि चलो हम ही वादा को पूरा कर देंगे, मुख्यमंत्री हम ही रहेंगे, ठीक है आप ही रहिए, लेकिन इस वादा को पूरा करिए और बिल्कुल धांधली नहीं होनी चाहिए। ये पेपर एक वायरल हो रहा था, तो मैं आपको बता दूं ये एग्जाम कब लिया जाएगा ये पता नहीं है। सात अगस्त से ऐसे बिहार पुलिस पिछला जो रद्द हुआ था उसका एग्जाम है, हालांकि वो एग्जाम और पहले हो जाना चाहिए और ये बहाली अब आनी चाहिए। बिहार पुलिस में इस साल पैंतालीस हजार छह सौ पाँच छह सौ पचास पदों पर होगी बहाली, चल रही है तैयारी। देख रहे हैं आप यहां पर देखिए, सिपा दरोगा का दरोगा का 2000 पद। तो इस प्रकार से आप लोग तैयारी करते रहिए। बिहार पुलिस में 90 परसेंट जीके जीएस होता है, 10 गो मैथ होता है, जो हमारा यूट्यूब से ही आपका कंप्लीट हो जाएगा। जीके जीएस के लिए मैं व्यवस्था करवा रहा हूं, धाकड़ व्यवस्था आप सभी के लिए, जिसमें कि आप बेहतर आप स्कोरिंग कर पाएंगे। तो हमारे चाचा जी से विशेष रिक्वेस्ट और प्रार्थना है कि इस बहाली को जल्द से जल्द पूरा करवाएं। और आप सभी से भी प्रार्थना है कि आप पढ़ना शुरू कर दीजिए, दिन रात एक करिए। इधर उधर जो शॉर्ट्स वीडियो पर फलना ढिमका पर समय देते हैं उसको बचाइए, अपने आप के लिए झोंकिए और एक आध साल बढ़िया से पढ़िए। इस बार पक्का सिलेक्शन साधारण साधारण बच्चे का भी हो जाएगा सिलेक्शन, संभावना है किसी ना किसी क्षेत्र में। और जल्दी बिहार एसएससी इंटर लेवल का भी डेट आने वाला है। तो ये बिहार पुलिस का भी यदि ये सही पेपर वायरल हो रहा है तो निश्चित रूप से ये बहाली भी 2025 के पहले ये पूरी प्रक्रिया करवाई जाएगी। आपको मैं बता दूं, ये देखिए ये पेपर है संवाददाता पटना, ठीक है ना। बिहार पुलिस में इस बार इतना बहाली की संभावना है, इनमें से इतना नए पद पर, जबकि इतना सिपाही के पूर्व से लंबित पदों पर बहाली होगा। तो यहाँ पर पहले से लंबित है और प्लस इतना नया पद आ रहा है, तो सभी युवा तैयार हो जाएं जीके जीएस के लिए। मैं तो मैथ रीजनिंग पढ़ाता हूं, 21 जून से मैम का शुरू हो रहा है Bihar SSC inter level, Bihar CGL को ध्यान में रखते हुए, बिहार शिक्षक भर्ती 3.0, 4.0 और बिहार पुलिस के लिए सुपर 50 जीके मिक्स प्रैक्टिस चलेगा। यदि वैसा रहा समय तो चैप्टर वाइज भी कभी कभी करवा दिया जाएगा, लेकिन ये बहुत बेटर बैच रहेगा जिसमें हर चीज को ध्यान में रखते हुए जीके और जीएस को और करेंट अफेयर को ध्यान में रखते हुए एक एक क्वेश्चन का फुल डिस्कशन के साथ, जैसा कि संडे को मैडम के साथ करवा रहे हैं तो आप देख पा रहे हैं। तो इस बैच को रोज नौ बजे, रोज रा, रोज रात नौ बजे इक्कीस जून से जुड़िए और निश्चित रूप से आप इस बार बिहार पुलिस का एक पद पक्का करवाइएगा। हमारे चाचा का ये फैसला है और हमारा रिक्वेस्ट भी है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चाचा के पास पहुंचा दीजिए कि पेपर लीक रोकिए और रोजगार का जो प्रक्रिया है जल्दी से जल्दी करवाइए। जो भी एक जो भी बहाली निकालते हैं उसका एग्जाम डेट, रिजल्ट डेट और वेरिफिकेशन डेट भी निकालिए। ये हमारे चाचा से विशेष प्रार्थना है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी मिलते रहिए, रेगुलर क्लास सुबह छः बजे मैं यूट्यूब पे देते रहूंगा और रात में इक्कीस तारीख से मैडम का जीके जीएस। हमारा application RK sir official पे एटी परसेंट डिस्काउंट है, इक्कीस जून तक आप फायदा उठा सकते हैं। मिलते हैं रेगुलर क्लास में। Best of luck, God bless you. अपना विचार कमेंट करना नहीं भूलिएगा। जय हिंद।